हेलो दोस्तों, इपोक्सी का नाम आए और रिवर्टेबल का नाम ना आए, ऐसा कभी हो नहीं सकता। और इपोक्सी अपने हाथ में आए और रिवर्टेबल ना बने, ऐसा तो बिल्कुल ही नहीं हो सकता। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से हमने एक बिल्कुल वेस्ट वुड को एक बेस्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट किया है, आप भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, बने रहिए वीडियो के अंत तक और देखिए। दोस्तों, सबसे पहले जो भी आप टेबल या फर्मा बनाने वाले हैं, जो भी टेबल टॉप बनाने वाले हैं, जो शेप करना चाहते हैं, उस शेप का पहले आप प्लाई पे या एमडीएफ पे एक मार्किंग करके उसकी कटिंग कर लीजिए। हमारे भी ये ऑर्डर, हमारे एक पार्टिसिपेट है शिल्पी मैडम, जो काम सीख के गई थी और उन्हें एक ऑर्डर मिला था और उन्होंने अपनी कल्पनाओं को मेरे को बताया और हमने मिलके एक डिसाइड किया, हमने एक राउंड टेबल बनानी है। सारा काम उन्होंने अपने हाथों से ही किया। जो पार्टिसिपेट हमसे काम सीख के जाते हैं, हम कोशिश करते हैं कि वो और आगे बढ़े और उसके लिए हम हर तरह से उनके साथ रहते हैं और उन्हीं के हाथों से काम करा के उसको मनोबल बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले फर्मा बना के हमने इसको चारों तरफ से सील कर लिया है। सील करने के बाद जो वुड हमने पसंद किया था, बिल्कुल वेस्ट वुड था, जो कि या तो जला जा सकता था या फिर फेंका जा सकता था, वो ज़मीन में समा सकता था। उसी को हमने उठाया और उसको हमने एक अलग से रूप दिया है। इसके फर्मे के अंदर के हमने पूरा कंप्लीट किया, भाई इसको कैसे जमाएंगे, कैसे सेट करेंगे। उसके बाद में हमने इसके अंदर epoxy रेजिन डाला है और कौन सा epoxy रेजिन डाला है हम आपको आगे बताने वाले हैं। उसको जमाने के बाद हमने क्या किया, इसके अंदर कलर का कॉम्बिनेशन जो तय कर रखा था वो लगाया है, वो तीन से चार एम एम तक का लगाया है। आप अपने हिसाब से कुछ भी लगा सकते हैं। तीन से चार एम एम लगाने के बाद हमने इसके अंदर जो केमिकल सारा काम लिया है, MT Resin Art India का कास्टिंग रेड epoxy काम में लिया है, जो कि अलग-अलग साइजों में अवेलेबल होता है, हमारी वेबसाइट पे भी मिल जाता है। दोस्तों, जब ये आप कंप्लीट तीन से चार एम एम की लहर लगा लेते हैं, जो भी आपको शेप देना है शेप दे देते हैं, और इस सब में जो केमिकल काम में लिया जाता है वो कास्टिंग रेड epoxy ही काम लिया जाता है। जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि हमने MT Resin Art India का कास्टिंग रेड epoxy काम में लिया है। ये आप हमारी वेबसाइट से जाके भी ले सकते हैं। वेबसाइट का लिंक मैं अभी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सारा, और आप हमें कॉल करके भी या हमें व्हाट्सअप करके भी ये केमिकल मंगा सकते हैं। आम लोगों को ये भ्रम रहता है कि epoxy रेजिन सब जगह एक ही काम आता है, तो मैं प्लीज़ बता देता हूँ आपको, हर एप्लीकेशन के लिए अलग-अलग epoxy काम आता है। कोई भी epoxy रेजिन आप हर जगह नहीं ठोस सकते। जैसे आपको काउंटर टॉप बनाना है तो काउंटर टॉप में काउंटर टॉप का epoxy ही काम आएगा, क्योंकि उसमें एक से दो एम एम की लहर लगा सकते हो।
मगर कास्टिंग का जब काम करना हो, इस तरह की रिवेटेबल बनानी होती है तो आपको कास्टिंग ग्रेड epoxy ही काम लेना पड़ता है, क्योंकि इसमें से आप 12 से 15 एम mm तक की मोटी लहर बना सकते हो। ये क्रिस्टल क्लियर होता है, आसानी से जल्दी से कोई जमता नहीं है और इसको सूखने में भी टाइम लगता है। कम से कम 12 घंटे इसको जेल होने में लगते हैं, ताकि जब इसको आप डालो तो एक कूल जैसा रहे और लकड़ी के अंदर जो बबल्स निकले वो आसानी से रिमूव हो जाए। इसलिए आपको ध्यान रखना है, कास्टिंग का काम करने के लिए कास्टिंग ग्रेड epoxy ही काम लेना है और जो भी लकड़ी डालें वो सूखी हुई होनी चाहिए। देखिए, जिस तरह से हमने पहले इसके अंदर सारा काम किया था, वो सी पीप डाले थे, कंप्लीट किए थे, वो लकड़ी की सतह से नीचे रखे थे, क्योंकि वो चार एम एम तक का लहर था। हमने टेक्सचर डाल दिए थे और सारा सीप डाल दिया था। डालने के बाद हमने इसके ऊपर, क्योंकि ये पच्चीस एम एम का बनने वाला था, तो चार एम एम हम पहले डाल चुके थे, बीस एम एम बाकी था अभी। तो अभी हमने कम से कम पंद्रह एम एम की लहर डाली है। और इसके अंदर जो आप मरमेड देख रहे हैं, ये मरमेड भी epoxy की ही बनी हुई है और इसका जो सिलिकॉन का संचा है वो भी हमारे पास अवेलेबल है। हमारी वेबसाइट पे ये सारा मिल जाएगा आपको, आप हमें कॉल करके भी मंगा सकते हैं। और ये जो नेचुरल सीप देख रहे हैं, ये भी हमारे पास अवेलेबल होते हैं, आप बाज़ार से भी खरीद सकते हैं और हमसे मांगना चाहेंगे तो हमें हमारे पास मिलते हैं। और इसमें जो कलर पिगमेंट्स काम में लिए गए हैं, ये भी सारा हमारे वेबसाइट पे मिल जाएगा। आप हमारे वेबसाइट पे जाके सारा परचेज कर सकते हैं। और इस टेबल टॉप को बनाने की ट्रेनिंग भी हम लोग देते हैं, क्योंकि ये टेबल भी हमारी एक पार्टिसिपेट है, वही सीख के गई थी और वही ऑर्डर लेके आए हैं और उन्हीं के लिए ही बन रहा है, हमारे वर्कशॉप में ही बन रहा है, ताकि उनका मनोबल और बढ़ जाए और वो इससे और आगे जाए। तो दोस्तों, हमने जो epoxy काम में लिया है, ये कास्टिंग ग्रेड लिया है, ये हमेशा याद रखिए, क्योंकि रिवेटेबल में कास्टिंग ग्रेड ही epoxy काम आता है। जब हमने इसके अंदर 12 से 15 एम डाला था, फिर भी हमको लगा था 5 से 6 एम का बाकी रहेगा, तो हमने एक लहर और लगाई है इसके अंदर। इसमें सारा काम लहरों से ही होता है। आप एक बार में सब कुछ डालना चाहेंगे तो प्लीज़ एक बार में कभी ना डालें, क्योंकि epoxy का हर एक का अपना अपना अंदाज़ होता है। अगर 50 एम एम एक साथ डाल भी दोगे तो आप लहरों से लहरें बना के जो काम करना चाहोगे वो नहीं कर पाओगे, क्योंकि एक बार में सब आ जाएगा। मगर बार बार डालने से आप अलग अलग लहरों से काम कर पाओगे, जो कि काम की सुंदरता को और बढ़ा देता है। हालांकि एक या दो दिन एक्स्ट्रा लगता है, इसमें ज़्यादा नहीं लगता है। मैं हर किसी को बोलता हूँ पचास एम एम एक साथ डाल के कोई अवार्ड तो लेना नहीं है। उसके बाद में हम लोग फर्मे को रिलीज़ करते हैं और उसकी 220 नंबर तक की घसाई करते हैं। और अब आप जो देख रहे हैं, हम लोग इसके ऊपर लगा रहे हैं टॉप कोट। जी हाँ, पहले हमने लगाया था कास्टिंग epoxy, जिसको हमने पूरा कास्ट कर लिया था और पूरा एक शेप दे दिया था। उस शेप को देने के बाद अब लास्ट कोट जो लगने वाला है वो है टॉप कोट का। टॉप कोट क्या काम करता है, नेचुरलिटी को कायम रखता है। हम लोग जब epoxy डालते हैं तो वो एक चमक के साथ आ तो जाता है, मगर कुछ समय बाद वो थोड़ा सा धुंधला हो जाता है। इसके लिए हमें एक टॉप कोट लगाना अत्यावश्यक होता है। इस टॉप कोट में हमने काम में लिया है MT resin art India का top coat epoxy S L thirty one. इस केमिकल के अंदर सबसे अच्छी बात है ये थ्री टू वन का है और एक अच्छी चमक, क्रिस्टल क्लियर चमक लेके आता है और आठ से दस घंटे में पूरा जेल हो जाता है, बारह घंटे में, चौबीस घंटे में पूरा सूख जाता है। इसके बाद आप जब सैंडिंग करेंगे ना तो एकदम नेचुरल जैसा लगेगा आपको, आर्टिफिशियल जैसा नहीं लगेगा। इस केमिकल को आप टॉप कोट के अंदर काम ले सकते हैं। देखिए किस तरह से एकदम क्रिस्टल क्लियर जैसा चमक रहा है, वैसे ही चमक बाद में भी इसकी निखर के सामने से आएगी, पर वो नेचुरल जैसी होगी। दोस्तों जब आप ये epoxy का काम करते हैं, कास्टिंग का काम करते हैं, याद रखिए इसको सैंडिंग अति आवश्यक है, बफिंग अति आवश्यक है। अगर आप सैंडिंग और बफिंग नहीं करेंगे तो उस प्रोडक्ट की वैल्यू खुल के सामने से नहीं आएगी। लगने को केमिकल एक बार में चमक जाएगा, मगर जो नेचुरलिटी कस्टमर माँगता है उसके लिए सैंडिंग अति आवश्यक है। उसमें जो डस्ट वस्ट जो भी ऊपर गिरता है वो सारा घिस के बाहर निकल जाता है और एक चमक सी अलग आ जाती है। देखिए ये जब टॉप कोट लगा देते हैं उसके बाद में उसकी 2000 नंबर तक की सैंडिंग की जाती है। सैंडिंग करने के बाद वापस उसकी बफिंग की जाती है। बफिंग करने से क्या होता है, प्रोडक्ट की एकदम गुणवत्ता बढ़ जाती है और एकदम नेचुरल जैसा लग जाता है और हर किनारे चमकदार बन जाते हैं, शेप भी अच्छा बन जाता है। कोई कमी होती है इस बफिंग से सारी कमी निकल जाती है आपकी। कई लोगों को ये पता नहीं होता है कि बफिंग करनी ज़रूरी है या नहीं है। मैं बता देता हूँ, जब भी आप कोई काम करते होते हो, अगर आपको कॉमर्शियल काम करना है तो सैंडिंग और बफिंग अति आवश्यक है, ये आप ध्यान रखिए। और इन सब चीज़ों की हम लोग ट्रेनिंग देते हैं। ट्रेनिंग लेने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। देखिए अब जो भी हमने काम किया था सारा अंतिम सीमा तक पहुँच चुका है और ये प्रोडक्ट बिल्कुल फाइनल हो चुका है। हम कस्टमर को देने की स्थिति में आ चुके हैं। अब कस्टमर के पास जाएगा ना, अब हमने कहाँ से स्टार्ट किया था, क्या काम किया था। जिस तरह से दर्जी कपड़ा काटता है, हमें लगता है ये क्या काट रहा है, कपड़े का सत्यानाश कर देगा, मगर लास्ट में जब वो शर्ट या टी शर्ट या जो भी जीन्स बन के सामने आती है ना, एकदम फिटेड होती है, अच्छी लगती है, सुंदर लगती है। उसी तरह से हम जब काम करते हैं बहुत सारी कमी रहती है और आखिर में जब सैंडिंग बफिंग सब कंप्लीट हो जाता है, देखिए आराम से आप इसको एकदम लाजवाब चीज़ बन चुकी है ये वाली, और हर चीज़ खुल के सामने से आ रही है। जी हाँ दोस्तों, इस सब चीज़ों की ट्रेनिंग हम हमारे वर्कशॉप में देते हैं। M T resin art India Jaipur, यहाँ से आप संपर्क कर सकते हैं और मेरी लिंक में इसका नंबर दे रखा है, इससे भी आप बात करके हमें बता सकते हैं। हम ट्रेनिंग देते हैं, प्रोवाइड करते हैं। इसके साथ साथ कोटिंग की भी ट्रेनिंग देते हैं।
आप घबराइए नहीं, आपको पूरा सपोर्ट किया जाएगा और ट्रेनिंग लेने के बाद भी पूरा कंप्लीट सपोर्ट मिलेगा। जिस तरह से हमारे यहाँ जो पार्टिसिपेट करके गए थे मैडम, उन्होंने ये टेबल अपने हाथों से बनाया है। बस सेंडिंग बफिंग लास्ट उन्होंने किया था, मगर हमने थोड़ा सा एक दिन ज़्यादा पहले लगा के किया था। तो देखिए ये चीज़ कितना प्यारा चीज़ बन चुका है, एक एक चीज़ क्लियर टू क्लियर दिख रहा है आपको। दोस्तों आप भी ये आसानी से बना सकते हैं। अगर आप बनाना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कीजिए। मेरा टेलीफोन नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और MT resin art India 2.0 मेरा ये चैनल है जिस पर आप वीडियो देख रहे हैं। ऐसा ही हमारा एक और चैनल है MT resin art India, जिसके अंदर आपको सिलिकॉन मोल्ड के बारे में और ज्वेलरी मोल्ड के बारे में वो सब कुछ समझाया जाता है। आप वो चैनल देखकर भी काम स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों इस तरह से आप एक काम को स्टार्ट करके धीरे धीरे करते हुए एक स्टार्टअप लेवल पे ले जाके एक अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं और ये आप पार्ट टाइम भी कर सकते हैं। और अधिक।